रामायण की एक शाम पर आधारित है ये कहानी, साकेत की एक शाम। सात आठ साल के नन्हे राघव को तो जैसे चैन ही नहीं मिल रहा था। एक बार घर के अंदर जाकर माँ का आंचल खींचता, अम्मा, बाबू ने तो चबेना खा लिया, अब चलते क्यों नहीं? फिर दूसरे ही पल जाकर अपने बाबू बिसाई की कसी हुई धोती को खींचता, बाबू, अब चलो ना, कितनी देर हो रही है? अरे बाबा, चलते हैं ना, नाहक परेशान क्यों हो रहा है? अरे इतनी जल्दी मेला थोड़े ना शुरू हो जाएगा। आज रामचंद्र युवराज की गद्दी पर बैठेंगे, कितने होम यज्ञ होंगे, कितना बड़ा मेला लगेगा, हजारों लाखों की भीड़ इकट्ठी होगी, मेरे तो सारे खिलौने बिक जाएंगे। बाबू, मुझे भी एक धनुष और तीर दिला देना, याद है ना? हाँ बाबा, याद है, पहले बोहनी तो हो जाने दो। उधर से उसकी दादी कहने लगी, हाँ हाँ, तेरा बाप तुझे धनुष बाण लाकर दे और तू बाण चलाकर किसी की आंख फोड़ दे। ना बाबा ना, खबरदार बिसाई जो तूने राघव को धनुष बाण दिलाया। ये सब बच्चों के झगड़े टंटों की जड़ है। शांति से जा, रामचंद्र की युवराज बनने का धूमधाम देख, अपने खिलौने बेच और राजी खुशी घर वापस आ जा, बस। राघव अपनी माँ कारू के इर्द गिर्द उछलने लगा, अम्मा तुम भी चलो ना, अयोध्या में बहुत मजा आएगा। बाबू कह रहे थे राजा के हाथी आज सज धज कर निकलेंगे, लोग तरह तरह के खेल दिखलाएंगे, नाच गाना होगा, तमाशा होगा, जादू होगा, चलो ना माँ। कारू के मन में भी बतासे फूट रहे थे। बस दो ढाई कोस की तो बात है, वो भी अगर बिसाई के साथ चल चले तो शाम तक तीनों मजे से वापस आ सकते हैं। कारू की सास ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ बेटी जा ना, तू भी आज जरा घूम घाम के आ, दिन भर तो इसी गृहस्थी की चक्की में पीसती रहती है, आज जा, राजधानी का ठाट बाट देखा, और तू रहेगी तो खिलौने वगैरह बेचने में बिसाई का हाथ भी बंटा सकती है। खैर तो वही हुआ, दिन चढ़ने के पहले ही तीनों निकल पड़े। बिसाई के माथे पर खचिया में तरह तरह के मिट्टी के खिलौने थे, तोता, गुड्डा, मोची, फौजी, शेर और जाने क्या क्या।
आज ही के दिन के लिए पिछले एक महीने से वह ये सब बनाता रहा। कच्ची मिट्टी से खिलौने बनाता, उन्हें धूप में सुखाता, फिर अगले दिन रंगता। कारू के सिर की खांची में दिया, मिट्टी के बर्तन और गुल्लक आदि थे। गुड़ और चावल की बुकनी से बनी मिठाई, चिवड़ा, गुड़ वगैरह खाने के सामान एक छोटी सी गठड़ी में बांधकर राघव के सिर पर रख दिया गया था। नंदगांव की पगडंडी छोड़कर तीनों अयोध्या के रास्ते पर आ गए। आपस में बातें करते हुए हाँफते बैठते उनके कदम आगे बढ़ रहे थे। इतने में बगल से दो तीन बैलगाड़ी जाने लगी। सब में खचाखच सवारियाँ भरी थी। मर्दों में किसी के सिर पर रंगीन पगड़ी थी तो किसी के कंधे पर नया अंगोछा। औरतें एक से एक चुनरी ओढ़कर बैठी थीं। उनकी कलाइयों में तरह तरह के कंगन खनखना रहे थे। माँ की गोद में बैठा एक बच्चा गला फाड़ कर रो रहा था। आखिरी बैलगाड़ी जब बगल से गुजरने लगी तो उसमें बैठा एक शैतान बच्चा राघव को मुँह बिचकाते हुए चिढ़ाने लगा, बोझा ढोता बुड़बक बैल, दुम के नीचे गोबर मैल। बाबू, देखो उस बदमाश को। अरे जाने दे, ढेंचू ढेंचू गधा करता, बना गवैया वो दम भरता। वह लड़का हँसते हुए फिर से मुँह बनाने लगा तो राघव को गुस्सा आ गया। उसने सड़क से एक ढेला उठा लिया। ये देखते ही मारे डर के वह लड़का अपनी माँ के पीछे दुबक गया। उन्हीं की तरह और भी कई लोग पैदल चले जा रहे थे। अयोध्या नरेश दशरथ की ओर से चारों ओर ढिंडोरा पिटवा दिया गया था कि आज चारों भाइयों में बड़े राजकुमार रामचंद्र का अभिषेक होगा। इसी खुशी में सारी जनता राजधानी साकेत में आकर हर्षोल्लास में भाग ले। महाराज दशरथ की ओर से सभी को भोजन का निमंत्रण दिया जा रहा है वगैरह। तो आज बच्चे, बूढ़े, सारी प्रजा साकेत की ओर उमड़ पड़ी थी। गाय भैंसों को हाँकते हुए ग्वालों के बच्चे, भेड़ बकरियों को चराते हुए चरवाहे ठहर ठहर कर सभी को जाते हुए देख रहे थे। इतने में टेंटे करते हुए तोतों का एक झुंड उड़कर उसी ओर जाने लगा। राघव उछलकर पूछने लगा, अम्मा, राजा के घर इन चिड़ैयों का भी न्योता है क्या? कहो विषाई, क्या हाल है? इतने में फूलों की गठरी सिर पर लिए एक आदमी उनके साथ हो गया। सब ठीक है पुहुप, बस आज मेरे सारे खिलौने अयोध्या में बिक जाएँ। मैं भी तो उसी भरोसे फूल लेकर चल रहा हूँ। सारे लोग अपने घरों को, अपनी दुकानों को माला से खूब सजाएँगे, क्यों? जरूर भैया, बस अब तो हम आ ही गए। वो देखो औरतों के कंगन की तरह सरयू चमक रही है। देखते देखते चारों नगर की रेल पेल में समा गए। भीड़ में धक्के खाते हुए वे आगे राजमार्ग के पास बाजार की ओर बढ़ रहे थे। इधर उधर राजा के सिपाही और संतरी सज धज कर खड़े थे। राजमार्ग के दोनों किनारे चौराहे पर बड़े बड़े हाथियों पर भाले लेकर सैनिक बैठे हुए थे। हाथी ज्यों अपना सर हिलाता, उनके गले के घंटे बजने लगते। मगर उन लोगों को एक बात खटक रही थी, सैकड़ों लोग आ जा रहे हैं कहीं कहीं चबूतरे पर बैठे लोग बातें भी कर रहे हैं, मगर चुपके से कहीं कोई उल्लास का नामो निशान नहीं है। मानो एक गूँगे सागर की लहरें तट तक आ रही है और फिर रेत से टकरा कर चुपचाप वापस लौट जा रही है। पुहुप को भारी अचरज हुआ, का हो भैया, ये चारों ओर इतना सन्नाटा का है के? का मालूम। बिसाई राघो का हाथ थामे एक कुएँ के किनारे बैठ गया। कारू भी घूंघट काट कर बगल में बैठकर सुस्ताने लगी। जरा पानी ले आओ तो बच्चे को कुछ खिला लें। हाँ हाँ क्यों नहीं, हमें भी तो भूख लगी है, कितनी सुबेरे घर से चले थे, तू गठरी से सब निकाल, चल बेटा तब तक हाथ मुंह धो आते हैं। तिल के लड्डू खाते खाते बिसाई चारों ओर नजर दौड़ा कर देख रहा था कि किस जगह खिलौनों को सजाएं कि राह चलने वाले बच्चों की नज़र झट से उन पर पड़े। इधर उधर दो एक आदमी अपने अपने सौदे लेकर बैठ गए थे। एक औरत एक कपड़े पर चूड़ियां सजा रही थी तो एक आदमी अपने चूड़े के ढेर को करीने से सजा रहा था। उधर एक हलवाई की दुकान के सामने गर्मा गर्म जलेबियां तल कर एक पीतल की चमचमाती थाल पर रखी गई थी, मगर उसे खरीदने खाने के लिए दुकान के सामने एक भी ग्राहक खड़ा न था। केवल मक्खियां और बर्रे ही जलेबियों पर मंडरा रहे थे। इतने में कुएं के पास वाली गल्ले की दुकान से कुछ कहा सुनी की आवाज़ आने लगी। दुकान की सीढ़ियों पर बैठा एक गरीब किसान अपने दोनों हाथ फैलाकर सेठ से कह रहा था, अपने बैल की पीठ पर लाद कर इतने दिन बारह बोरे चावल आपकी दुकान में पहुंचा दिया और आज आप कह रहे हैं कि उसका दाम ही नहीं दीजिएगा। वह अंगोछे से अपना पसीना पोंछने लगा। अरे बलदेव, ये मैंने कब कहा कि उनके दाम ही न मिलेंगे? मैं तो तुम्हें सिर्फ इतना समझा रहा हूं कि आज मैं तुम्हें फूटी कौड़ी भी न थमा सकता। क्यों, बात क्या है सेठ जी? आज तो बल्कि युवराज का अभिषेक हो रहा है, इतना मेला ठेला। अब क्या बताएं भैया, हम लोगों की तो किस्मत ही फूट गई। फिर इधर उधर देखते हुए अपनी आवाज़ को कुछ नीचा करके उसने समझाते हुए कहा, महाराज दशरथ बड़े राजकुमार रामचंद्र को युवराज की गद्दी पर नहीं बैठाएँगे, उनका अभिषेक नहीं होगा। उनके बदले मझले कुमार मझली रानी कैकेयी के बेटे भरत को राजगद्दी मिलेगी। क्या? मगर क्यों? आखिर बात क्या है? इतना सारा इंतजाम, इतनी भीड़, सारी जनता की उम्मीद, सब पर पानी फिर जाएगा। अब मेरा मुंह ज्यादा न खुलवाओ बलदेव, बातों के भी पर होते हैं। मैंने कहा कुछ, किसी ने सुना कुछ, और महारानी कैकेयी के कानों में भरा गया और कुछ। तब तो जीते जी मेरी खाल में भूसा भरवा दिया जाएगा। बस इतना समझ लो कि छटाक भर चावल की बिक्री ही नहीं हुई तो कहाँ से तुम्हारा हिसाब कर दूं? तुम ही बोलो। सारा तमाशा टाए टाए फिस हो गया। बलदेव ने अपना सिर पीट लिया। हमने कहाँ सोचा था कि आज पैसा मिलेगा तो जरा गृहस्थी का सामान खरीद कर ले जाऊंगा। मेरी घरवाली तो फटी धोती ही पहन कर रह जाती है, आज उसके लिए एक नई साड़ी ही ले लूंगा। मगर हे नारायण, गरीबों की बरही भी तेरही में बदलने में देर नहीं लगती। इतनी देर में बिसाई ने भी खचिया से खिलौने निकालकर अपनी दुकान सजा ली थी। उसी के पास कारू भी मिट्टी के बर्तन, भाड़े और रंगीन गुल्लक लेकर बैठी थी। मगर खरीदने वाला कौन था? राघव एक बार माँ के पास बैठता, एक बार कुएं के चबूतरे पर चढ़ जाता। कारू बार बार मना करती, ये क्या कर रहा है, नीचे उतर, यहाँ इधर नहीं खेल सकता। इतने में अपनी फूल माला की गठरी को सर पर लादे पुहुप लौट आया। अब तो कोई एक माला नहीं खरीदना चाहता है। सभी कह रहे हैं राम का अभिषेक ही नहीं होगा तो सजावट किस काम के लिए। फिर आवाज नीची करके कहने लगा, सब बतिया रहे हैं कि आज ही दोपहर तक राम को वनवास में भेज दिया जाएगा। साथ ही नई दुल्हन सीता और रानी सुमित्रा का बेटा भाई लक्ष्मण भी जा रहे हैं। हाय रे दैया, कारू ने अपने घूंघट को आगे सरकाते हुए दबी जुबान में कहा, पूनों की रात में ही अमावस, अभी तो दो दिन पहले ही ब्याह ही भया है और आज चली वनवास को। बड़े घर के बड़े बड़े फेर। राम की माँ कौशल्या ने कुछ नहीं कहा। सुनने में आ रहा है राजमहल में रोना धोना मच गया है। कौशल्या सुमित्रा दोनों रानियां पछाड़ खा खा कर रो रही हैं। राजा दशरथ का हाल तो बेहाल है। कैकेयी को मना मना कर बेचारे हार गए। कई लोग तो यही कह रहे हैं कैकेयी के मैके की दासी मंथरा ने ही उनके कानों में जहर भर दिया है, तभी तो कैकेयी ऐसे जिद कर बैठी। अयोध्या की तकदीर में तो अनहोनी हो गई। अरे क्या बड़बड़ा रहा है, आने जाने के रास्ते में दुकान लगाकर बैठ गया, राज कर दिया है कि नहीं?
एक सिपाही लाठी लेकर उनके सामने आकर खड़ा हो गया। अरे सरकार, अभी तो बोहनी भी नहीं हुई है, इधर तो सारा मेला ठंडा पड़ गया। ज़्यादा नखरा मत कर, चल कुछ निकाल। सुबह से हाथ में खुजली हो रही है और जानता है ना, सिपाही के हाथ की खुजली पैसे से जाती है या लाठी भांजने से। अभी माफ कर दो सरकार, हम शाम तक हैं ना। बिना दिए चंपत होगा तो मुझसे बुरा कोई ना होगा, नरक तक तेरा पीछा करूंगा। सिपाही चला गया। इक्के दुक्के गाहक भी आधम के, मगर बिसाई के चेहरे की सिलवटें बढ़ने लगी। दोपहर तक अचानक हल्ला होने लगा कि सुमंत्र रथ हाँक कर राम, जानकी और लक्ष्मण को सरयू के किनारे छोड़ने गया है। उनके पीछे दौड़ते दौड़ते दशरथ राजमहल के सामने राजमार्ग पर बेहोश हो गए हैं। इतना सुनते ही सारी जनता हाय हाय करने लगी। अरे राजा तो सठिया गया है, अपनी औलाद को युवराज बनाने का वादा करके सुबह होते ही वनवास भेजना, छी। मारे गुस्से के पगलाई भीड़ चिल्लाने लगी, राम को वापस बुलाओ, सारथी सुमंत्र को रोको। देखते देखते दो चार पहलवान किस्म के लोग राजपथ पर बने द्वार के बांस और बल्लियां उखाड़ने लगे। जनता में भी जोश आ गया। जहां कहीं भी फूल माला या अशोक की पत्तियों से सजावट की गई थी, सब नोचने लगे, उखाड़ उखाड़ कर फेंकने लगे। दुकानदार डर गए, धड़ाधड़ दुकानें बंद होने लगीं। कई लोग मार्ग के आसपास खड़े रथों पर लाठियां बरसाने लगे। इधर हलचल तो उधर भगदड़। सब कोई चिल्ला चिल्ला कर कह रहे हैं, राम हमारे युवराज हैं, अयोध्या उनकी राज है। इसी बीच एक हल्के से रथ में बैठकर नगर कोतवाल उधर से जा रहा था। उसने रक्षकों को डांटते हुए कहा, तुम लोग तमाशा देखने के लिए यहां खड़े हो? भीड़ को यहां से भगाओ, सबको खदेड़ो। भीड़ को तितर बितर करने के लिए हाथियों पर बैठे रक्षी उन्हें लोगों की ओर भगाने लगे। एक लंगड़ा भिखारी सड़क के किनारे बैठा था। वो उठ भी न पाया कि एक हाथी ने सूंड से उठाकर उसे दूर पटक दिया। कोहराम मच गया। कोई चिल्ला रहा था, बचाओ! कोई रो रहा था, अरे मार डल्लस रे! पैदल सिपाही जनता पर लाठी हाँक रहे थे। भाले की नोक पर उन्हें सड़क से दूर खदेड़ रहे थे। इस हलचल में डर के मारे दो सांड यहाँ से वहां दौड़ने लगे। बरगद पर बैठे कबूतर और कौवे पंख फड़फड़ाकर उड़ने लगे। बिसाई सबसे पहले कारू को पीछे घसीटकर सारा सामान समेटने लगा। जब तक वो अपने खिलौनों को भी खचिया में भरता, घंटी बजाता हुआ एक हाथी इधर आ धमका। देखते देखते हाथी के पैरों के नीचे उसके सारे खिलौने चूर चूर हो गए। राघव फूट फूट कर रोने लगा, माँ हमारे खिलौने सब। कारू उसे खींच कर दूर ले गई। बिसाई बूत बनकर खड़ा रहा। उसकी आंखों के सामने ही उसकी एक डेढ़ महीने की मेहनत मिट्टी में मिल गई।
फिर तो एक समय सारा कोलाहल शांत हो गया। सरयू के पश्चिम तट पर लाल सूरज धीरे धीरे अस्त हो रहा था। ये सारे अपने अपने घर की ओर लौट रहे थे। चुपचाप। रास्ते की हवा भी शायद फुसफुसाने से कतरा रही थी। जैसे किसी भयंकर अंधर के आने से लोगों के घर उजड़ जाते हैं, उसी तरह आज इन बेचारों की सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया था। कोई रोया नहीं, किसी ने कोई शिकायत भी नहीं की। घर लौटकर कारू चुपचाप खाना बनाने लगी। उसकी सास बार बार उससे पूछ रही थी, बात क्या है? तुम लोग इतने उदास क्यों हो? जब बिसाई ने सब कुछ कह सुनाया तो वो भी सिर पीट कर वहीं बैठ गई। सभी चुप थे। आकाश के तारे टिमटिमा रहे थे। चाँद भी बादलों के पीछे अपना मुँह छुपा रहा था। इतने में राघव आकर बिसाई से सटकर बैठ गया। बाबू, ऊँचे लोगों में ऐसा ही होता है क्या? बिसाई चौंका, क्या बात है रे? युवराज बनाने की बात कहकर कोई अपने बेटे को जंगल में भेज सकता है? अब ये सब राजकाज की बात है भैया, हम तो ठहरे मामूली लोग। राघव थोड़ी देर चुप रहा, फिर अपने नन्हे हाथों से बाबू का मुँह अपनी ओर फेर कर कहने लगा, बाबू, तुम तो कभी मुझे इस तरह अपने घर से नहीं निकालोगे, है ना? नहीं बेटा, नहीं, तू तो मेरा लाल है, मेरी ज़िंदगी है। बिसाई ने उसे अपने कलेजे से लगा लिया और लगा उसके दोनों गालों को चूमने।